बगवान विश्वनात की नगरी वारा नसी की ये घटना है एक सन्यासी गंगा जी में सनान करके पवित्र हो करके विश्वनात जी के दर्शन के लिए जा रहे थे घाट पर काफी भीड थी प्राय आपने देखा उगा सनान के दर्शन के लिए अट लोग वहां आते हैं अब वह सन्यासी जब जा रहे थे घाट पर उसी भीड में एक चांडाल था अब देखिए भीड इतनी होती है कि एक दूसरे से स्पर्ष होई जाता है चांडाल ने भी बड़ा प्रहित्न किया लेकिन उसके वस्तर का स्पर्ष वो सन्यासी को होई गया तो वो सन्यासी बड़े नाराज हुए बड़ा उनको गुसा आया बोलने लगे देखते नहीं हो क्या अंधे हो क्या कैसे चलना तुमको मालूम नहीं है देख नहीं रहे हो तुम मैं सनान करके पवित्र हो करके निकला हूं भगवान के दर्षन के लिए जा रहा हूं अब तुमने मुझको स्पर्ष कर दिया आप मुझको फिर स्नान करना पड़े जा आप जो इस तरह से क्रोथ में गुस्से में बोलने लगा चांडाल उनको प्रडाम करता है किता है माराज गलती हो गई शबा कीजिए और वो कहने लगा कि जहां तक स्नान की बात है आप स्नान करे या न करे मुझको तो अब स्नान करना होगा मुझको तो स्नान करना ही पड़ेगा सन्यासी ने ये सुना तो और नाराज हुआ तुम को क्यों स्नान करना पड़ेगा तुम कहां पवित्र होगे तो वो चांडाल कहने लगा कि सबसे अपवित्र महाचाणडाल तो क्रोध है और उसने आप में प्रवेश किया और फिर उसका स्फर्ष मुझको हुआ तो अब मैं हो गया पवित्र तो अब मुझको स्दान करना पड़ेगा ताकि मैं पवित्र हो जाओ सन्यासी ये उत्तर सुनके आश्चर ये व्यक्त करने लिए बोले रहे ये चांडाल होके बताईगे कितना ग्यानी है इसको इन विकारों के बाहरे में कितना ग्यान है सन्यासी लज्जा से उसका सिर नीचे हो गया और उसने कहा तुम सही कह रहे हो अपवित्र वस्तु तो ये क्रोध है जब ये क्रोध मन में आता है तो देखिए चित्ता अशुद्ध हो जाता है सुक जोय वो चला जाता है इसलिए भगवत गीता में भगवान ने कहा है शक्नोति है वयसोडुम प्राक शरीर विमोक्षणा काम क्रोध होत भवम वेगम सयुक्तस सुखी नरा पले काम और क्रोध के वेग को यह दि तुमने जीत लिया तो तुम सुख्यों होगे काम और क्रोध का वेग ही आता है तूफान की तरह यदि उस समय हम समल गए तो हम बच जाते हैं तो यहाँ पर वो चांडाल ने सन्यासी को समझा दिया कि क्रोध पर विजय प्राप्त करनी चाहिए का कर्वार देखिए वेश धारण करने से व्यक्ति वूचा नहीं होता कि उसने अपने अंतक करण पर विजय प्राप्त किये कि का मन को पवित्र किया है कि यह ज्यादा महत्त्वपूर्ण झाल झाल